Hello everyone, I am Priya and welcome back to Management Plus. Meaning of organizing और ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर पढ़ने के बाद हम स्टार्ट करने वाले हैं delegation of authority को, जिसमें हम इसकी मीनिंग, इंपॉर्टेंस, elements और authority, responsibility और accountability के बीच के डिफरेंस को पढ़ेंगे। साथ ही साथ centralization एंड decentralization के कॉन्सेप्ट को डिटेल में डील करेंगे। So now let's start with the video. देखो, with the expansion of business, it became difficult for a manager to perform all the jobs entrusted to his efficiency. Therefore, he delegates certain routine work to his competent and reliable subordinate with appropriate authority and responsibility. Business जब बहुत ज़्यादा एक्सपेंड हो जाता है ना, तो एक सिंगल मैनेजर के लिए बहुत डिफिकल्ट हो जाता है कि वो सारे जॉब जो उसको करने होते हैं ना, उनको वो अकेले निभा पाए। तो वो क्या करता है कि कुछ काम, कुछ रूटीन वर्क ऐसे होते हैं, तो उनको क्या करता है, वो डेलीगेट कर देता है अपने सबऑर्डिनेट को, जो उसको रिलायबल लगते हैं, कॉम्पिटेंट लगते हैं, ऐसे सबऑर्डिनेट को अपने वर्क को डेलीगेट कर देता है by providing appropriate authority and responsibility. अब देखो, क्या वो सारे वर्क को डेलीगेट कर देता है? नहीं, सारे वर्क को डेलीगेट नहीं करता है। वो क्या करता है, कुछ रूटीन वर्क को ही डेलीगेट करता है और कुछ ऐसे वर्क जो उसके पोजीशन के लिए ऑर्गेनाइजेशन में सिर्फ वही परफॉर्म कर सकता है, उन काम को वो अपने पास रख लेता है और बाकी काम को जो रूटीन वर्क है उनको वो डेलीगेट कर देता है अपने सबऑर्डिनेट के साथ के पास, और साथ ही साथ उनको प्रॉपर authority और responsibility भी ग्रांट करता है। It means what? It means the granting of authority and responsibility regarding specific job to the subordinate. यानी कि किसी काम को करने के लिए अपने सबऑर्डिनेट को प्रॉपर अमाउंट ऑफ authority और responsibility को ग्रांट करना हम क्या बोलते हैं उसको? Delegation of authority. अब सपोज करो एक एग्जांपल लेते हैं कि सपोज मैं वीडियोस बना रही हूँ, तो मैं असिस्टेंट प्रोफेसर हूँ, तो मेरा प्राइम काम क्या है? पढ़ाना। अब साथ ही साथ मैं वीडियोस बना रही हूँ, तो पढ़ाना, वीडियो बनाना, वीडियो को एडिट करना, पीपीटी बनाना, इसको अपलोड करना बहुत ज़्यादा मेस हो जाता है ना। तो अब इन सारे काम में रूटीन वर्क क्या है? रूटीन वर्क है पीपीटी बनाना, वीडियो को अपलोड करना, वीडियो को एडिट करना। ऐसा काम है जो कोई भी मेरे बदले कर सकता है, लेकिन क्या कोई मेरे बदले पढ़ा सकता है? ऐसा नहीं है ना, मेरा कोई सबऑर्डिनेट मेरे बदले तो नहीं पढ़ा सकता। तो मेरा प्राइम, मेरे काम क्या है जो मेरे पोजीशन के रिगार्डिंग मैं ही कर सकती हूँ, वो है टीचिंग। तो टीचिंग का वर्क मैं किसी को डेलीगेट नहीं कर सकती, वो मैं अपने पास रखूंगी। लेकिन मैं अपने सबऑर्डिनेट को क्या कहूंगी कि भाई तुम क्या करो, तुम मेरे वीडियो को अपलोड कर लो, तुम देखो तुम एडिट कर लो, तुम देखो तुम पीपीटीज बना दो।
तो मैंने पीपीटी बनाने का काम, एडिटिंग करने का काम और अपलोडिंग करने का काम क्या कर दिया, तीन सबऑर्डिनेट में बांट दिया। लेकिन मेरे पोजीशन के रिगार्डिंग जो ऑर्गेनाइजेशन में सिर्फ मैं कर सकती थी, मैंने उस काम को अपने पास रख लिया कि इस काम को मैं करूंगी क्योंकि ये काम सिर्फ मैं कर सकती हूँ with the virtue of my position. Means मैं टीचर हूं तो मैं ही पढ़ा सकती हूँ, अपलोडिंग डाउनलोडिंग कोई भी काम भी कर सकता है लेकिन टीचिंग नहीं कर सकता। क्लियर है? तो ठीक उसी तरीके से मैनेजर का जो पोस्ट है, डिसीजन मेकिंग उसका काम है, स्ट्रैटेजी बनाना उसका काम है, तो वो उसको डेलीगेट नहीं कर सकता, लेकिन और भी जो रूटीन वर्क होते हैं उनको वो रिलायबल सबऑर्डिनेट को डेलीगेट कर देता है और कुछ authority और responsibility भी प्रोवाइड करता है उस काम को करने के लिए। क्यों करता है? ताकि वर्क जो है ना वो मेस ना हो, उस, वो उस काम पे फोकस कर सके जिसके लिए वो मेन उस पोजीशन पे बैठा हुआ है। अगर अपर लेवल का मैनेजमेंट है तो वो किस लिए बैठा है? पॉलिसी बनाने के लिए बैठा है, डिसीजन लेने के लिए बैठा है, स्ट्रेटजी बनाने के लिए बैठा है, ना कि रूटीन वर्क को परफॉर्म करने के लिए बैठा है। सारे काम वही करेगा तो फिर बिजनेस में डेवलपमेंट कैसे होगा? इसलिए क्या करता है, डेलीगेट कर देता है अपनी authority को। That is the real meaning of delegation of authority and responsibility. देखो elements of delegation है, इसमें फर्स्ट क्या है, authority, सेकंड responsibility और accountability. तो authority का मतलब क्या होता है, power of taking decisions. Means कि आपके पास ये पावर है कि आप डिसीजन ले सकते हो। किसके पास ये पावर है? सबऑर्डिनेट के पास ये पावर है। यानी कि आप जब डेलीगेट करते हो ना authority, तो मतलब क्या होता है कि आप अपने पावर्स को भी दे रहे हो अपने सबऑर्डिनेट को उस काम को करने के लिए। अब सपोज करो आपने किसी को काम दे दिया और एक, एक प्रोडक्शन मैनेजर, एग्जांपल लेते हैं, एक प्रोडक्शन मैनेजर है, वो अपने सबऑर्डिनेट को प्रोडक्शन का काम दे देता है, डेलीगेट कर देता है कि भाई तुम मेरे बदले इस काम को करो। अब काम को करने के दौरान जो उसके रिसोर्सेज हैं, सपोज करो रॉ मटेरियल है, तो रॉ मटेरियल की कमी आ जाती है, तो क्या वो सबऑर्डिनेट बैठा रहेगा कि मेरा सुपीरियर कब आएगा मैं उससे पूछूंगा और रॉ मटेरियल को ऑर्डर करूंगा? नहीं, उसको अप्रोप्रिएट अमाउंट ऑफ authority दी जाती है कि भाई जो काम मैं तुमको डेलीगेट कर रहा हूं ना, उसके रिगार्डिंग अगर कोई डिसीजन लेने की जरूरत पड़ी इन फ्यूचर तो तुम तुम उस डिसीजन को आराम से ले सकते हो, तुम्हारे पास ये authority है। और साथ ही साथ उस काम को करने या करवाने के दौरान अगर डायरेक्शन देने की जरूरत पड़े, कमांड देने की जरूरत पड़े, इंस्ट्रक्शंस देने की जरूरत पड़े, तो तुम्हारे पास ये राइट है कि तुम डायरेक्शन भी दे सकते हो अपने अदर मेंबर्स को, जो और भी लोग एसोसिएटेड हैं तुम्हारे साथ इस काम को करने के दौरान, उनको तुम डायरेक्शन दे सकते हो। साथ ही साथ इस काम को करने के रिगार्डिंग कोई डिसीजन लेने की जरूरत पड़े तो तुम डिसीजन ले सकते हो। That is the meaning of authority.
Authority क्या है, कैसे डेलीगेट किया जाता है? Authority delegated downward means superior to subordinate. अब responsibility की बात करते हैं तो responsibility is the obligation of a subordinate to properly perform the assigned duty. ये क्या है? ऑब्लिगेशन है सबऑर्डिनेट का कि जो उसको काम असाइन किया गया है सुपीरियर के द्वारा उसको वो प्रॉपरली परफॉर्म करे। उसकी जिम्मेदारी है कि सुपीरियर ने जो काम उसको दिया है उसको वो अच्छे तरीके से कैरी आउट करे। अब ये इसका ये कैसे फ्लो करता है? अपवर्ड फ्लो करता है, मींस जूनियर टू सीनियर। अब तीसरी बारी आती है accountability की। When a superior assigns some work to a subordinate, he is answerable to his superior for its success or failure. It can be neither be shared nor be delegated. अब देखिए accountability का मतलब कि अगर काम में किसी तरह का गड़बड़ हुआ, सक्सेस भी हुआ या फेलियर भी हुआ, तो आप किसको पकड़ोगे? मीन्स व्हाट, आंसरेबल कौन होगा? आप सपोज करो मैं यहाँ वीडियो बना रही हूँ, मैंने किसी को डेलीगेट कर दिया काम, जैसा मैंने पहले आपको बताया अपलोडिंग का, उस अपलोडिंग में उसने कुछ गलत सा कीवर्ड यूज कर दिया, तो क्या मेरा सबऑर्डिनेट रिस्पॉन्सिबल होगा, आंसरेबल होगा उस गलत कीवर्ड के लिए? चैनल तो मेरा है ना, मेरे को काम था यहाँ पे वीडियो अपलोड करना, अगर मैंने किसी और से करवाया दैट डजेंट मैटर, आंसरेबल कौन होगा? मैं होंगी। तो अगर आप एज ए सुपीरियर किसी सबऑर्डिनेट को वर्क असाइन कर रहे हैं, फिर भी अगर वर्क में किसी तरीके का फेलियर हुआ या कुछ फॉल्ट हुआ, तो उसके लिए वो सुपीरियर ही आंसरेबल होगा जिसने कि डेलीगेट की थी अपनी authority को। सबऑर्डिनेट के काम के लिए सबऑर्डिनेट आंसरेबल नहीं होगा, बल्कि आपको अपने सीनियर को आंसर देना पड़ेगा कि आपके काम में फॉल्ट क्यों आया। That is the meaning of accountability. Next देखिए principle of absoluteness of accountability. Authority can be delegated but accountability can not be delegated by a manager. Authority को आप डेलीगेट कर सकते हैं, अपने काम को दूसरों को करने के लिए आप ग्रांट दे सकते हैं, अपना पावर आप डेलीगेट कर सकते हैं, लेकिन accountability आप कभी भी डेलीगेट नहीं कर सकते एज ए मैनेजर। अगर आपको कोई काम सौंपा गया है तो उसके लिए आंसरेबल आप ही होंगे, कोई और नहीं हो सकता। भले उस काम को कोई और परफॉर्म कर दे, लेकिन आंसरेबल आप ही होंगे। The authority granted to a subordinate can be taken back and re-granted to another person. Clear है? The manager cannot escape from the responsibility for any default or mistake on the part of his subordinate. एक मैनेजर कभी भी एस्केप नहीं कर सकता अपनी responsibility को अगर उसका सबऑर्डिनेट किसी तरह का मिस्टेक या डिफॉल्ट करे अपने पार्ट को करने में, अपने अपने वर्क को करने में। यानी सबऑर्डिनेट की भी गलती होगी तो आंसरेबल कौन होगा? मैनेजर ही होगा जिसने उसको काम डेलीगेट किया था। That is the real meaning of principle of absoluteness of accountability.
नेक्स्ट देखिए, इसको हम एग्जाम्पल से समझते हैं। If the chief executive asked marketing manager to achieve a sales target of sale of 100 unit per day, the marketing manager delegates this work to deputy sales manager who fails to achieve the target. अब देखो सीन क्या है कि चीफ एग्जीक्यूटिव जो है वो मार्केटिंग मैनेजर को कहता है कि तुम सेल्स टारगेट को इंक्रीज करो जरा, ठीक है, जरा अच्छे से सेल्स पे ध्यान दो, 100 पर यूनिट इंक्रीज करो। मार्केटिंग मैनेजर कहता है भाई इतना मेरे पास फुर्सत नहीं है, इस काम को वो डेलीगेट कर देता है डेप्यूटी सेल्स मैनेजर को, यानी अपने सबऑर्डिनेट को। सबऑर्डिनेट जो था वो इस टारगेट को अचीव करने में फेल हो गया। तो अब बताओ ये जो फेलियर रहा इसके पीछे आंसरेबल कौन होगा, डेप्यूटी सेल्स मैनेजर या मार्केटिंग मैनेजर? ऑब्वियस सी बात है कि जब चीफ एग्जीक्यूटिव जवाब मांगेगा कि क्या आपका सेल इंक्रीज हुआ, तो इसके लिए आंसरेबल सेल्स मैनेजर नहीं होगा, इसके लिए जो आंसरेबल होगा वो होगा marketing manager. Means then marketing manager will be answerable for the work performance of his subordinate. Thus accountability is always of the person who delegate authority. जिसके पास वर्क दिया गया करने को और अगर वो डेलीगेट कर देता है authority को, फिर भी वो अपने accountability को डेलीगेट नहीं कर सकता। वर्क वो किसी और से परफॉर्म करवा सकता है, लेकिन जब उससे जवाब मांगा जाएगा उस काम के फेलियर पे, तो आंसरेबल वही बंदा होगा जिसने अपने authority को डेलीगेट किया था। देखो अभी देख लेते हैं authority, responsibility एंड accountability के बीच के डिफरेंस को। तो फर्स्ट जो हमारा डिफरेंस का बेसिस है वो है मीनिंग। authority का क्या मतलब होता है? राइट टू कमांड, यानी right to take actions, right to take decisions और राइट टू कमांड। क्लियर है? नेक्स्ट responsibility का मतलब obligation to perform an assigned task. आप क्या है, जिम्मेदार हैं। अगर आपको कोई असाइन किया गया है टास्क तो उसके लिए जिम्मेदारी किसकी होगी, आपकी होगी। That is the meaning of responsibility. Accountability का मतलब कि अगर कोई भी काम जो आपको असाइन किया गया है उसका जो आउटकम निकलेगा उसके रिगार्डिंग आप आंसरेबल हो गए। That is the real meaning of accountability. अब ओरिजिन देखेंगे तो authority का ओरिजिन कहाँ से आता है, फॉर्मल पोजीशन से अराइज होता है authority. मीन्स what कि एक मैनेजर को जब वर्कलोड बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है तो वो फॉर्मल तरीके से क्या करता है, अपने पावर को डेलीगेट कर देता है अपने सबॉर्डिनेट को, यानी अपनी authority को डेलीगेट कर देता है। तो इसकी ओरिजिन कहाँ से आती है, फॉर्मल पोजीशन से आती है, यानी हायरार्की से आती है। जब बात करते हैं responsibility की तो responsibility अराइज होता है डेलीगेटेड authority से। अगर आपने किसी को responsibility दी है सॉरी, अगर आपने किसी को authority दी है तो साथ ही साथ आपको responsibility भी देनी होगी। मैंने फर्स्ट चैप्टर में आपको पढ़ाया था कि responsibility और authority हैंड इन हैंड चलते हैं। अगर आप authority दोगे, responsibility नहीं दोगे तो मैनेजर आपकी मोनोपोली करेगा। responsibility दोगे, authority दोगे तो वर्क इफेक्टिवली और इफिशियंटली नहीं हो पाएगा। तो अगर आपने authority दी है तो साथ ही साथ आपको अप्रोप्रिएट अमाउंट ऑफ responsibility भी डेलीगेट करनी पड़ती है। तो responsibility कहाँ से अराइज होती है? From delegated authority. अब accountability की बात करें तो ये कहाँ से अराइज होता है? From responsibility. अगर आपने responsibility ली है किसी काम को करने के लिए तो आंसरेबल भी आप होंगे। नेक्स्ट है फ्लो कैसे करता है? Authority डाउनवर्ड फ्लो करता है यानी superior to subordinate, responsibility upward flow करता है सबऑर्डिनेट टू सुपीरियर, accountability भी अपवर्ड फ्लो करता है यानी सबऑर्डिनेट टू सुपीरियर। अब जब बात करें विड्रॉल की तो authority कभी भी विड्रॉ की जा सकती है और किसी दूसरे को डेलीगेट की जा सकती है यानी रीडेलीगेट की जा सकती है। Authority विड्रॉ की जा सकती है कभी भी with the help of a notice. Responsibility आप विड्रॉ नहीं कर सकते हो। अगर आप एक बार किसी को रिस्पॉन्सिबल दे, जिम्मेदारी दे देते हो तो फिर आप उसको विड्रॉ नहीं कर सकते। accountability भी विड्रॉ नहीं हो सकती वंस क्रिएटेड। मींस किसी ने जॉब परफॉर्म कर दिया तो आंसरेबल वही होगा जिसने जॉब को परफॉर्म किया था, इसको आप विड्रॉ नहीं कर सकते। अब नेक्स्ट देखिए importance of delegation of authority, जिसमें फर्स्ट है रिडक्शन ऑफ एग्जीक्यूटिव्स वर्कलोड। अब आप कोई भी एग्जीक्यूटिव अपने वर्क को अगर अपने सबऑर्डिनेट को डेलीगेट कर देता है तो क्या हो जाएगा कि उसका टाइम काफी बच जाएगा। तो अब उस टाइम में उसको कैसे यूटिलाइज करेगा उस टाइम को, वो वो इंपॉर्टेंट और क्रिएटिव वर्क पे ज्यादा ध्यान देगा instead of daily routine work. तो डेली रूटीन वर्क वो डेलीगेट कर दे रहा है अपने एग्जीक्यूटिव, अपने सबऑर्डिनेट्स को, तो उसके, उसका जो टाइम है ना वो अपने प्रॉपर काम के लिए बच जा रहा है। तो कहीं ना कहीं वर्कलोड घट जाता है एग्जीक्यूटिव का। पहला इंपॉर्टेंस तो ये हो गया। दूसरा, एम्प्लॉय का डेवलपमेंट हो जाता है, क्योंकि जो सबऑर्डिनेट है उनको वो काम करने को मिल रहा है जो उनके सीनियर्स का है, तो उनको बहुत ज़्यादा अपॉर्चुनिटी मिल जाता है कि वो अपने टैलेंट का, अपने स्किल का अच्छे से यूटिलाइजेशन कर पाएँ, क्योंकि उनके पास जो काम मिला है ना वो काफ़ी कॉम्प्लेक्स नेचर का, ऑब्वियस सी बात है उनके सीनियर का काम है तो उनसे ज़्यादा, अ, उनसे ज़्यादा उस काम को करने में टैलेंट की ज़रूरत लगेगी उनको, तो उनका कहीं ना कहीं डायरेक्टली और इनडायरेक्टली डेवलपमेंट हो जाता है सारे एम्प्लॉय का। Quick and better decisions are possible, क्योंकि आपने अपने सबऑर्डिनेट को ग्रांट किया है authority कि भाई आप मेरे बदले डिसीजन ले सकते हो इस काम को करने के दौरान, तो उनको बार-बार अपने सुपीरियर के पास दौड़ के जाने की जरूरत नहीं होती है। तो जो भी उ-, उस पर्टिकुलर काम के रिगार्डिंग डिसीजंस होते हैं ना वो काफी क्विक और बेटर हो जाते हैं।
High morale of subordinate, क्योंकि उनके पास delegation of authority दी जाती है सबऑर्डिनेट को, तो उनको ये मौका मिलता है कि वो अपने एफिशिएंसी और कैपेसिटी को ज़्यादा से ज़्यादा डिस्प्ले कर पाएँ और ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ चढ़ के वो अपना हंड्रेड परसेंट देते हैं उस काम को करने में, जिससे क्या होता है सबऑर्डिनेट का मोरल हाई होता है। बेटर कोऑर्डिनेशन, बेटर कोऑर्डिनेशन का मतलब क्लियर है कि किसके पास authority है, कौन रिस्पॉन्सिबल होगा, कौन आंसरेबल होगा, जिससे क्या होता है which help to define the power, duties and answerability. किसके पास पावर है कौन से काम को करने के लिए, किसकी ड्यूटी है इस काम को परफॉर्म करने के लिए, और इस काम के फेलियर के बाद कौन आंसरेबल होगा। ये सब कुछ सारा का सारा जो जॉब है ना वो बिल्कुल क्लियर है, किसको पावर है, किसके पास ड्यूटीज हैं परफॉर्म करने के लिए, कौन आंसरेबल होगा, तो किसी तरीके का कोई भी ओवरलैपिंग नहीं होता, जिसके वजह से काम काफी कॉर्डियल वे में कर चलता है, यानी बेटर कोऑर्डिनेशन परफॉर्म होता है काम को करने के दौरान। अब चलो देख लो Decentralization क्या है। Decentralization of authority means dispersal of authority to take decision throughout the organisation up to the lower level. Means what, decentralization का मतलब कि जो authority का जो डिस्पर्शन है ना वो पूरे ऑर्गेनाइजेशन के अंदर होता है, यानी डिसीजन लेने की जो पावर होती है वो टॉप लेवल को भी है, मिडिल लेवल को भी है, लोअर लेवल को भी है। लेकिन क्या सारे डिसीजंस लेने की पावर है? नहीं, up to a level. Middle level का जो लेवल है वो वहीं तक अपने डिसीजंस ले सकते हैं, लोअर लेवल अपने लेवल तक ही डिसीजन ले सकता है और टॉप लेवल अपने लेवल तक डिसीजन ले सकता है, यानी कि जिनका जो काम है वो वही करेंगे, लेकिन सारे लेवल तक डिसीजन लेने का पावर होता है। It implies reservation of some authority with the top level management, यानी टॉप लेवल के काम में कुछ रिजर्वेशन है, वो कुछ फिक्स काम है जो वही करेंगे, जैसे कि डिसीजन मेकिंग हो गया, पॉलिसी मेकिंग हो गया, स्ट्रैटेजी फॉर्मेशन हो गया, तो ये सारा काम कौन करेगा? टॉप लेवल ऑफ मैनेजमेंट करेंगे and transferring rest of the authority to the lower level of the organisation. अब डिसीजन मेकिंग करने के बाद, स्ट्रैटेजी बनाने के बाद, पॉलिसी फॉर्म करने के बाद बाकी के जो चीजें होंगी ना, यानी उस पॉलिसी को कैसे हम इम्प्लीमेंट करेंगे, अब इम्प्लीमेंट करने के रिगार्डिंग जो डिसीजंस होंगे वो मिडिल लेवल और लोअर लेवल को मिल जाएगा। अब जैसे उन्होंने पॉलिसी बना दी, उस पॉलिसी को इम्प्लीमेंट करना है तो उसके रिगार्डिंग डिसीजन कौन लेगा कि किस तरीके से इम्प्लीमेंट करना है? मिडिल लेवल लेगा। मिडिल लेवल डायरेक्शन देगा लोअर लेवल को। अब किस तरीके से ग्राउंड लेवल पे इंप्लीमेंट होगा उसके रिगार्डिंग कौन डिसीजन लेगा? लोअर लेवल लेगा। यानी कि सारे लेवल ऑफ मैनेजमेंट जो है ना डिसीजन ले सकते हैं, लेकिन अपने लेवल के अकॉर्डिंग, अपने दायरे में रहते हुए, जो उनका दायरा फिक्स किया गया ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा, उनके अंदर वो डिसीजंस ले सकते हैं, लेकिन सबके पास पावर है डिसीजन लेने का। This empowers lower level to take decision regarding problem faced by them without having to go to the अपर लेवल, यानी सभी लोग अपने लेवल के अंदर में रह करके डिसीजन ले सकते हैं। हर एक छोटे छोटे चीज के लिए अपर लेवल का दरवाजा खटखटाने की जरूरत नहीं है। अब सपोज करो प्रोडक्शन मैनेजमेंट है तो उसके अंदर रॉ मटेरियल खत्म है, तो क्या वो जाकर के टॉप लेवल का के पास कम्युनिकेट करेगा कि मेरा रॉ मटेरियल खत्म है, मैं लूं या नहीं लूं? नहीं। तो ये सब काम डेलीगेट किसको कर दिया गया? आप अपने डिसीजंस खुद लो। अगर आप प्रोडक्शन मैनेजर हैं, आप लोअर लेवल पे डील कर रहे हैं, तो लोअर लेवल वाले अपने डिसीजन खुद लेंगे, मिडिल लेवल वाले अपने डिसीजन खुद लेंगे, और आप टॉप लेवल पे जो बैठे हैं वो अपने फर्म के रिगार्डिंग डिसीजन लेंगे कि भाई क्या होना चाहिए क्या नहीं होना चाहिए, किस तरीके से इंप्लीमेंट करना है वो मिडिल लेवल वाले समझें, उसको ग्राउंड लेवल पे कैसे डील करना है वो लोअर लेवल वाले सोचें। अपने अपने लेवल पे अपने अपने डिसीजंस लीजिए। That is the meaning of decentralization. अब देखिए centralization और decentralization में बेसिक डिफरेंस क्या है कि centralization में सारी authority जो होती है वो रिटेन्ड होती है टॉप लेवल पे, यानी हर एक छोटा छोटा डिसीजन, चाहे वो रॉ मटेरियल खरीदने से लेके किसको बेचना है, कौन सप्लायर होगा, कौन क्रेडिटर होगा, कौन डेटर होगा, हर एक चीज का डिसीजन टॉप लेवल ही लेगा। यानी सारा का सारा पावर जो है वो टॉप लेवल के हाथ में हो। That is the meaning of centralization. और decentralization का मतलब होता है सिस्टमेटिकली आपने authority डेलीगेट कर दी है सारे लेवल में, सारे डिपार्टमेंट में। सारे डिपार्टमेंट के पास पावर है अपने चीज को हैंडल करने के लिए डिसीजन लेने का, चाहे वो टॉप लेवल हो, मिडिल लेवल हो या लोअर लेवल हो, हर के पास पावर है, हर के पास authority है डिसीजन लेने की। क्लियर है? लेकिन अब देखो centralization भी कंप्लीट तरीके से किसी फर्म का होना सही नहीं है, यानी कि ऐसा नहीं हो सकता कि एक ऐसा फर्म है जो कंप्लीट तरीके से सेंट्रलाइज्ड है, एक ऐसा फर्म है जो कंप्लीट तरीके से डिसेंट्रलाइज्ड है, ऐसा नहीं होना चाहिए। फर्म क्या होना चाहिए, एक मिक्सचर होना चाहिए, यानी एक जगह पे सेंट्रलाइज्ड भी होना चाहिए और एक जगह पे डिसेंट्रलाइज्ड भी होना चाहिए। सेंट्रलाइज्ड इन द सेंस कि जैसे टॉप लेवल ऑफ मैनेजमेंट है तो उनके पास ये पावर रिटेन्ड होना चाहिए कि वो पॉलिसी बनाएंगे तो सिर्फ टॉप लेवल ऑफ मैनेजमेंट ही बनाएगा, स्ट्रैटेजी फ्रेम होगा तो टॉप लेवल ही फ्रेम करेगा, कोई भी डिसीजन मेकिंग होगा, बड़ा बड़ा फाइनेंस का डिसीजन, मार्केटिंग का डिसीजन, सेल्स का डिसीजन, तो वो कौन लेगा, टॉप लेवल ही लेगा। इस केस में centralization होना चाहिए। क्यों? क्योंकि टॉप लेवल ऑफ authority में जितने भी लोग बैठे हैं वो बहुत ही एक्सपीरियंस्ड और बहुत ही क्वालिफाइड लोग बैठे रहते हैं, वो अच्छे से डिसीजन मेकिंग कर सकते हैं as compare to lower level, ground level पे जो मैनेजर्स बैठे हुए हैं उनके कंपैरिजन में। तो centralization कहाँ पे होना चाहिए, टॉप लेवल पे होना चाहिए, लेकिन बाकी जो लेवल ऑफ मैनेजमेंट है ना उनमें decentralization होना चाहिए, नहीं मिडिल लेवल पे, लोअर लेवल पे भी authority को डेलीगेट करना चाहिए। तो एक फर्म कभी भी कंप्लीट तरीके से हंड्रेड परसेंट सेंट्रलाइज नहीं हो सकता और हंड्रेड परसेंट decentralize, decentralize नहीं हो सकता, यानी कि दोनों का मिक्सचर होना चाहिए एक फर्म को इफेक्टिवली और इफिशियंटली बिजनेस को परफॉर्म करने के लिए। क्लियर है?
अब देखिए हम देख लेते हैं centralization. Centralization of authority means concentration of power of decision making in few hand. कुछ हाथ में ही सारे के सारे पावर्स हैं डिसीजन मेकिंग का। In such an organization very little authority is delegated to manager at middle and lower level. बहुत ही कम authority दी जाती है मिडिल और लोअर लेवल को। तो इतने में क्या हो जाता है, काफी प्रॉब्लम हो जाता है फर्म को चलाना। तो कंप्लीट centralization भी पॉसिबल नहीं है और कंप्लीट decentralization भी पॉसिबल नहीं है, क्योंकि अगर decentralization कंप्लीट तरीके से होगा तो सबके पास पावर है डिसीजन लेने का। क्लियर है? लेकिन अब क्या पॉलिसी बनाने का डिसीजन कोई लोअर लेवल ऑफ मैनेजमेंट कर सकता है क्या? नहीं कर सकता। उनके पास वो एक्सपीरियंस, वो क्वालिफिकेशन नहीं है, वो टॉप लेवल पे ही शोभा देता है। तो आप कंप्लीट decentralization नहीं कर सकते, उसमें आपका बिजनेस सही तरीके से नहीं चलेगा। कंप्लीट centralization करोगे तो भी नहीं चलेगा। तो क्या सॉल्यूशन है? Combo, that is combination of centralization and decentralization. Top level को सेंट्रलाइज्ड कर दो, बाकी जगहों पे डिसेंट्रलाइज कर दो। ज्यादातर बिजनेस जो भी देख रहे हो ना, वो दोनों कंबाइंड ही होती है। No organization can be completely centralized और decentralized. They exist together and there is a need for a balance between two. Complete centralized और decentralized नहीं हो सकता। कैसे एग्जिस्ट करेगा? जब दोनों का बैलेंस इक्वल होगा। As the organization grows in size, there is tendency to move toward decentralization. Thus, every organization is characterized by both. जैसे जैसे ऑर्गेनाइजेशन का ग्रोथ होगा, जैसे जैसे उसका साइज इंक्रीज करेगा, तो कहीं ना कहीं वो decentralization के तरफ बढ़ता चला जाएगा। लेकिन ये कैरेक्टराइज्ड कैसे होगा? दोनों, यानी उसमें आपका decentralization भी शो करेगा कैरेक्टर और centralization का भी कैरेक्टर शो करेगा। जो डिसीजंस लेने हैं सेंट्रल टॉप लेवल करेंगे, बाकी चीज मिडिल एंड लोअर करेंगे, इंप्लीमेंटेशन का काम। अब देखिए इंपॉर्टेंस क्या है decentralization का। फर्स्ट है डेवलप्स इनिशिएटिव अमोंग सबऑर्डिनेट। ये क्या करता है? ये प्रमोट करता है, कॉन्फिडेंस देता है सबऑर्डिनेट को, क्योंकि उनके पास फ्रीडम होता है अपने डिसीजंस को लेने के लिए, तो कहीं ना कहीं वो इनिशिएटिव ले सकते हैं, अपने डिसीजंस लेते हैं तो अपने अकॉर्डिंग काम करते हैं, तो उनके अंदर एक अच्छा सा फील आता है, कॉन्फिडेंस आता है। नेक्स्ट है क्विक एंड बेटर डिसीजंस, क्योंकि सारे डिसीजंस एक हाथ में लेने नहीं है, सभी लोग अपने अपने काम के रिगार्डिंग डिसीजन लेने के लिए लायबल हैं, तो कहीं ना कहीं डिसीजन मेकिंग क्या हो जाता है, क्विक हो जाता है। Relieve the top executive from excess workload. अब डेली मैनेजेरियल वर्क परफॉर्म करने के लिए टॉप लेवल ऑफ authority तो बैठी नहीं है, तो वो जो रूटीन वर्क होता है ना, उसको वो सबऑर्डिनेट को क्या कर देता है, डेलीगेट कर देता है, ताकि जो रूटीन वर्क है उनको सबऑर्डिनेट करे और सुपीरियर कौन सा काम करें, जैसे डिसीजन मेकिंग का काम है, जो इम्पोर्टेंट काम है, जैसे स्ट्रैटेजीज बनाना, तो जो इम्पोर्टेंट काम है फर्म के लिए वो टॉप अथॉरिटी करे और बाकी रूटीन वर्क वो एग्जीक्यूटिव को डेलीगेट कर दें, जिससे बड़े-बड़े, अ, जो टॉप लेवल ऑफ मैनेजमेंट हैं उनका वर्कलोड कम जाए। देखिए managerial development, it means giving authority to the subordinate up to the lower level to take decisions regarding their work. In this way, the opportunity to take decisions help in the development of the organization. अब आप हर लेवल पे, अ, पावर दे रहे हो कि आप डिसीजन ले सकते हैं, तो कहीं ना कहीं मैनेजेरियल डेवलपमेंट भी हो रहा है, पर्सनल डेवलपमेंट भी हो रहा है, साथ ही साथ पूरे के पूरे होल ऑर्गेनाइजेशन का भी डेवलपमेंट हो रहा है। नेक्स्ट है better control. It make it possible to evaluate performance at each level which results in complete control over all the activities. आप सारे लेवल पे, अ, दे रहे हो डिसीजन लेने के लिए पावर, तो इससे क्या होगा, सारे लेवल को कंट्रोल करने का आपको काफी मौका मिलेगा। आप सारे लेवल को अच्छे से इवैल्यूएट कर सकते हो, उनके परफॉर्मेंस को इवैल्यूएट कर सकते हो, किस तरीके से वो परफॉर्म कर रहे हैं, सारी एक्टिविटीज को किस तरीके से वो कर रहे हैं, तो आपका जो ऑर्गेनाइजेशन का कंट्रोल फंक्शन होगा वो काफी बेटर होगा। चलो देखो, delegation एंड Decentralization के बीच डिफरेंस क्या है। तो बहुत से लोग कंफ्यूज होते हैं कि मैम del-, अ, Decentralization में भी हम अपने वर्क को डेलीगेट कर देते हैं सारे लेवल ऑफ मैनेजमेंट पे, तो फिर बेसिक डिफरेंस क्या है। तो देखिए डिफरेंस क्या है, सबसे पहले बेसिस है नेचर के बेसिस पे। तो delegation जो है ना वो कंपलसरी एक्ट है, दैट मीन्स व्हाट कि आप डेलीगेट करोगे ही करोगे, ये कंपलसरी है। लेकिन Decentralization ऑप्शनल पॉलिसी, आप चाहो तो Decentralization को ऑप्ट कर सकते हो, कॉम्बिनेशन को ऑप्ट कर सकते हो, यानी Decentralization और centralization दोनों को ऑप्ट कर सकते हो साथ ही साथ, या फिर सिर्फ centralization को भी ऑप्ट कर सकते हो, तो ये ऑप्शनल है। नेक्स्ट है आपका फ्रीडम ऑफ एक्शन। Delegation में आप ज़्यादा फ्री नहीं होते हो क्योंकि आप पे सुपीरियर का कंट्रोल होता है, क्योंकि आप अका-, जो सुपीरियर होता है ना वो अकाउंटेबल होता है, जिसको डेलीगेट करता है वर्क वो अकाउंटेबल नहीं होता है जॉब के फेलियर के लिए, अकाउंटेबल सुपीरियर ही होता है, इसलिए उसका कहीं ना कहीं कंट्रोल होता है आपके ऊपर, वो भी डायरेक्टली। लेकिन Decentralization में क्या होता है, डायरेक्ट कंट्रोल टॉप मैनेजमेंट का नहीं होता है, जो भी आप एक्शन लेते हो आप फ्री होते हो एक्शन लेने के लिए, क्योंकि डायरेक्ट कंट्रोल टॉप मैनेजमेंट का आप पे नहीं होता है। स्टेटस क्या है, it is a process of sharing task and authority. Delegation का मतलब कि आप जो भी टास्क है या फिर अथॉरिटी है उसको शेयर करना, that is the meaning of delegation. Decentralization का मतलब result of policy decisions taken by top management. ये क्या है कि जो भी पॉलिसी बनाई गई है, जो भी डिसीजंस लिए गए हैं टॉप मैनेजमेंट के द्वारा, उनको इम्प्लीमेंट करने को हम क्या बोलते हैं, Decentralization, यानी उनको इम्प्लीमेंट करने के लिए आप दूसरे लोगों को डेलीगेट कर देते हो पावर कि भाई हमने डिसीजन ले लिया, आप जाओ तुम इसको इम्प्लीमेंट करो, अब उसके रिगार्डिंग जो भी डिसीजन लेना है वो तुम्हारा काम है। ये डायरेक्ट शेयरिंग नहीं हो गया, सारे लेवल ऑफ मैनेजमेंट पे शेयर कर दिया जाता है टॉप लेवल ऑफ मैनेजमेंट के थ्रू। यहाँ पे क्या है, बस कुछ स्पेसिफिक टास्क होते हैं उनको शेयर किया जाता है। यहाँ पे बस जो पॉलिसी बना दी गई उसके रिगार्डिंग आपके पास पूरा राइट है जो भी डिसीजन लेना है।
अब delegation का जो स्कोप होता है वो काफी नैरो होता है। That means what, as it is confined to a superior and his immediate and subordinate. ये काफी नैरो है, ये कहाँ चलता है, एक सुपीरियर और सबऑर्डिनेट के बीच चलता है। ऐसा नहीं है कि पूरे मैनेजमेंट के बीच में चलता है। एक सुपीरियर है जिसने अपने काम को डेलीगेट कर दिया सबऑर्डिनेट को, तो काफी नैरो स्कोप होता है। लेकिन Decentralization का जो स्कोप होता है काफी वाइड होता है, एक्सटेंशन होता है of delegation to all the level of management. यहाँ पे सिर्फ हम सुपीरियर और सबऑर्डिनेट की बात कर रहे हैं, यहाँ पे होल मैनेजमेंट की बात कर रहे हैं, तो स्कोप काफी वाइड है। जब बात करते हैं delegation के पर्पस की, to reduce the burden of manager, manager के बर्डन को रिड्यूस करने के लिए हम क्या कर देते हैं, डेलीगेट कर देते हैं वर्क को। लेकिन जब बात करते हैं Decentralization की, to increase the role and the autonomy of lower level of management. हम Decentralization क्यों करते हैं, ताकि उन जो लोअर लेवल ऑफ मैनेजमेंट पे लोग हैं वो ऑटोनोमस वे में वर्क कर सके और उनका रोल इंक्रीज हो सके। So that's all about today's video. अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर देना और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना और भाई चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए स्टे ट्यून्ड।